Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो सुबह के बज रहे हैं सवा छः। अभी से बहुत तेज़ वाली धूप हो गई है, काफ़ी गर्मी लगने लगी है और मैं छत पे से घूम कर आई हूँ। अभी छत पे जाने से पहले जो है मैं फ्लश के अंदर हार्पिक वगैरह सब डाल के गई थी, थोड़ा सा पानी जो है मैं घोल के भी गई थी लाइजोल डाल के, ताकि बाथरूम जो है अच्छे से क्लीन कर लूँ, अच्छी अच्छी फ्रेगनेंस आए। तो अभी नीचे आते ही जो है मैं सीधा बाथरूम में चली गई, जाले वगैरह साफ़ करूँगी, थोड़ी बहुत धूल मिट्टी दीवार पे भी हो रही है उसको भी झाड़ू से ही क्लीन कर दूँगी। टाइल्स पे कपड़ा मारने वाली हूँ क्योंकि टाइल्स मैं आ, कर लेती हूँ हफ्ते में दो तीन बार ना नहाते नहाते साफ़ कर लेती हूँ। तो यहाँ पर जो है मेरी टाइल्स पे मैंने थोड़ी थोड़ी सी झाड़ू मार दी और बाद में कपड़ा भी मार दिया था। फिर जो है बाथरूम को अच्छे से क्लीन कर लिया। डीप क्लीन करते हुए मैंने आप लोगों को नहीं दिखाया, अजीब लगता है देखो बाथरूम वगैरह फ्लश वगैरह साफ़ करते हुए, तो वो मैंने नहीं दिखाया है। फिर उसके बाद ये लास्ट काम है वॉश बेसिन साफ़ करने का, सीधा नहाने जाऊंगी। जब भी हम बाथरूम साफ़ करते हैं तो उसी दिन करते हैं जिस दिन हमें हेयर वॉश करना होता है। और कपड़े वगैरह सब मैं टांग के बाथरूम में तब क्लीन करती हूँ ये सारी चीज़ें, ताकि सीधा फिर नहाने चली जाऊँ क्लीन करके ना मुझे अंदर भी ना कपड़े निकालने जाना पड़े। तो नहा कर मैं आ चुकी हूँ और अभी जो है मेरे काम शुरू होंगे घर के। बिल्कुल साफ़ सुथरी हो गई हूँ ना तो घर के अंदर एंटर कर लूँगी आराम से, घर में झाड़ू पोछा तब करूँगी। तो अभी सब्जी वाले भैया की आवाज़ आ गई थी तो मैं बाहर आ गई हूँ सब्जी लेने के लिए। सब्जी मैं डेली ले रही थी, लेकिन जिस भैया से हम लेते हैं ना वो बहुत दिन बाद आए थे और बहुत दिन बाद आए तो लेना तो बनता है। वैसे भी घर में टमाटर भी ख़त्म हो रखे थे, खीरा भी नहीं था। खीरा इस टाइम पे गर्मी में बहुत ज़्यादा आता है और खाना भी चाहिए। खीरा, ककड़ी, ककड़ी तो बीच में आ रही थी लेकिन अभी तो मुझे नज़र नहीं आ रही है। बहुत दूर दूर मिलती है हमारे यहाँ ना अच्छी अच्छी सब्जियाँ। फ़िलहाल तो अभी मैं काम चलाऊँगी इन भैया से लेके ही। आलू भी ले लिए हैं थोड़े से और प्याज भी ले लिया। और सब्जियों के रेट कितने ज़्यादा हाई हो रखे हैं ना, टमाटर साठ रुपये हो रहे हैं। आपके उधर क्या रेट है टमाटर का मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। प्याज भी महंगी थी लेकिन थोड़ी बहुत तो लेनी ही बनती है, इनके बिना मतलब गुजारा नहीं है। इसके बिना तो सब्जियां बिल्कुल फिक्की फिक्की बेस्वादी लगती है। तो ये ये सब्जियां थी मैंने आपको दिखा दी है। बाकी टमाटर और खीरा जिनको वॉश करके रखना ज़रूरी होता है, मैं वॉश करके रख लेती हूँ। जो हमारी प्याज है, आलू है, वो मैंने टोकरी में निकाल के जो है टेबल पे, डाइनिंग टेबल पे रख दी है। कुछ कुछ सब्जियां ना मैं वहीं पर रखती हूँ किचन में, वरना बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ सी हो जाती है। पहले मेरी शेल्फ ना कोने तक थी दीवार, जो आ, मेरा फ्रिज रखा हुआ है ना वो बिल्कुल मतलब वहाँ कोने तक थी। फिर मैंने फ्रिज रखने के लिए वो थोड़ी सी जगह तुड़वा दी, थोड़ी सी स्लैब जो है तुड़वा दी, तो काफ़ी स्पेस बन गया, वरना फ्रिज उसके आगे आता था। यहाँ पर इसके बाद जो है मैंने जो मटरा भिगो रखा था रात से, उसको उबलने के लिए रखने के लिए कुकर में डाल दिया है, थोड़ा सा साफ़ पानी डाल दिया और थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसमें अच्छे से तीन से चार सीटी लगवा लूँगी। और मैंने एक मिस्टेक करी थी, मैंने क्या करा था कि मैं आलू डालना भूल गई थी। कच्चा आलू जो होता है ना, वो ऐसे ही मटरा के साथ उबलने के लिए डाल दो तो सही रहता है। दोबारा से अलग से उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें दो आलू इनफ होंगे काट के डालने के लिए। तो मैंने जैसे अभी कुकर गैस पे चढ़ाया था ना, गैस भी जला दी थी, फिर मुझे याद आया ना तो मैंने एक बीच में से, बीच में मतलब इसको गैस से उतारा, प्रेशर निकाला, फिर आलू डाले। और ये मैंने कुछ काम पाँच मिनट के अंदर अंदर कर लिया था, सीटी एक भी नहीं आने दी थी। फिर थोड़ा सा मैंने यहाँ पर आटा गूंद लिया है, क्योंकि मटरा जो है मुझे ऐसा लगता है दिया शायद ना खाए, तो मैं जैम पराठा जो है उसके लिए अभी रेडी कर दूँगी। और आटा मैं थोड़ा थोड़ा सा गूंदती हूँ, जो दो टाइम हो जाए हमारे लिए ना, दो टाइम हो जाए, और कई बार तो रात का भी सही हो जाता है। और थोड़ा सा ही गूंदती हूँ मैं, चाहे दोबारा मुझे दोबारा से गूंदना पड़े। तो अच्छे से आटा भी जो है मैंने गूंद लिया है। जो मेरे मेन काम है ना खाने पीने की, वो मेरे हो चुके हैं। और मैं आपको बता दूँ, हमारे यहाँ ना पानी की टाइमिंग है सुबह छः बजे से साढ़े आठ बजे तक, तो उस बीच में हमें जो है खुल के काम करने का मौका मिलता है। फिर उसके बाद तो देखो नहाने का काम होता है, वो भी फिर वो टंकी के गर्म पानी से करना पड़ता है, और गर्मियों के टाइम पे ना वो गर्म पानी बहुत बुरा लगता है। तो कोशिश यही रहती है कि जल्दी जल्दी से सारे काम कर लूँ। और आज हमारे घर पे देखो कौन आया है, चलो दिखाती हूँ।
खा रही है खाना मारने का।
कह रही मामा आ गए।
दीदी रुक जाओ मेरे पास कुछ है।
ओए गाय आ रही मम्मी।
मारने वाली है।
ये देखो।
देखो मोची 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 मोची।
शनाया
ये देखो।
देखो मोची आ गई मोची।
शनाया बेटू।
मक्खी तो
फ़ोन भी ऑन है।
हाय दियू। हाय।
सो फ्रेंड्स फाइनली देखो Neha आ चुकी है। इतने दिन से इसका इंतज़ार हो रहा था, इसका दो तीन बार प्रोग्राम बना फिर कैंसिल हो गया। अभी इसको आना तो दो तीन दिन पहले था, लेकिन शैंकी के ऊपर जो है हमला कर दिया था ततैयों ने, मधुमक्खियों ने। ये पीछे पेड़ काट रहा था, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो टहनियाँ थी वो बिल्कुल हमारी बाउंड्री से बाहर जा रही थी, तो इसकी आँख पे और मुंह पे मतलब बहुत जगह ततैयों ने काट लिया, तो पूरा मुंह सूजा पड़ा था, आँख सूजी पड़ी थी, इतने हमले हो गए थे इसके ऊपर।
तो जिसकी वजह से थोड़ा सा प्रोग्राम डिले हो गया, क्योंकि दिख ही नहीं रहा था और बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, आप लोगों को पता है, जब ततैया या मधुमक्खी काट लेती है तो। फिर जब Neha आई, मम्मी आई, शंकी आए तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले तो पानी पिला दिया, देन उसके बाद कोल्ड ड्रिंक सर्व कर दी, चिप्स जो है यहाँ पर सबको दे दिया। किसी का कुछ भी खाने का इस टाइम पे मन नहीं था। कोल्ड ड्रिंक ये है कि अच्छी लगती है गर्मियों के टाइम पे, तो कोल्ड ड्रिंक सबने ले ली थी, लेकिन वैसे किसी का कुछ भी मन नहीं था। एक तो ट्रैवल करके आओ ना, तब तो बिल्कुल भी मतलब कुछ करने का मन नहीं करता। मम्मी तो थक गई थी, इतने दिन से बुखार भी था, फिर ऊपर से जाना भी था, शंकी अकेले जा रहा था, तो मम्मी ने कहा नहीं मैं भी चलती हूँ साथ में, टेंशन सी हो जाती है ना भेज के। वैसे तो वापसी में आना ही था Neha को, और मम्मी चली गई ठीक था, क्योंकि थोड़ा बहुत जैसे मम्मी ने इसको ले लिया था सनाया को, फिर Neha अपनी थोड़ी बहुत जो भी बच रही थी पैकिंग वगैरह तैयार होना वो करने बैठ गई थी, आराम से फिर आ गए थे ये लोग। और थोड़ा सा घूमना भी हो गया मम्मी का। तो मैं यहाँ पर सनाया को जो है खिलाने में लगी हुई थी और बहुत प्यारी सी हो गई है ये। चेंज होता रहता है बच्चा ना, जब छोटा होता है हर महीने हर कुछ दिनों में अलग अलग सा लगता है, तो बहुत प्यारी हो गई थी। और बहुत देखती है इधर उधर, ज़रा सा जो है आवाज़ होती है ना या खड़े होते हैं हम लोग तो पूरा घूम घूम के देखती है। तो बच्चे जो हैं यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं अपना खेल खेलने में, फैलाने में, घर फैलाने में इनका स्टार्ट हो चुका है। और ये देखो दिया जो है मस्त हो जाती है एकदम, सोना अपना कुछ अलग करने में व्यस्त है और दिया कुछ अपना करने में अलग व्यस्त हो रखी है। और सनाया जो है लेटे लेटे बोर हो रही थी और उसको चाहिए था मामा, तो यहाँ पर मामा ने उसको ले लिया है गोदी में। और इतने छोटे बच्चों को ना लेने में उसको बड़ा अजीब लगता है, शैंकी को लेना ही नहीं आ रहा था, इसको तो बैठ गया था आराम से। और ये जैसे ही ये बैठा ना, इसके बाद ये कुलबुलाने लगी, कहती खड़े हो जाओ, ये देखो खड़े होना मांग रही थी। तो थोड़ी देर कुछ बैठे होंगे मम्मी, एक डेढ़ घंटा बैठे होंगे, फिर जाने लगे घर पे। और मिलते हैं शाम को मिलेंगे अब। और दिया बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गई। मैंने दिया को बताया नहीं था, कल परसों से Neha का प्रोग्राम बन रहा था तो मैंने बिल्कुल भी नहीं बताया था, वरना ये मेरा दिमाग खा जाती है क्यों नहीं आई क्यों नहीं आई, क्योंकि जैसे ये कैंसिल हो रहा था प्रोग्राम तो ये तो रोने बैठ जाती है, तो परेशान हो जाती दिया तो। लेकिन मैंने इसको बताया ही नहीं था और आज भी इसको सरप्राइज़ मिला। इसने सोचा मामा आया है, गाड़ी की हॉर्न की आवाज़ आई ना तो उसमें से नानी भी निकल के आई, फिर सोना भी निकल के आई ना, तो ये बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी इनको देख के। और अभी मम्मी जब जा रही थी तो कहती है मैं भी जाऊंगी साथ में, और सबसे पहले आगे आगे देखो जाके गाड़ी में बैठ भी चुकी है वो, क्योंकि इसको ये हो रहा मुझे ना छोड़ के चले जाए। लेकिन बस ये है कि मम्मी अब जा ही रही हैं। शाम के छः बज रहे होंगे, आने में थोड़ा सा टाइम लग गया वहाँ से ना, गई तो मम्मी बारह साढ़े बारह बजे थी, लेकिन आने में जो है थोड़ा सा टाइम लग गया। खाना वाना नहीं आने बना रखा था दोपहर का, तो खाना भी खा के आए हैं। मम्मी और चले गए थे तो मैंने उसके पाँच दस मिनट बाद जो है अपना काम शुरू कर दिया था, थोड़ा बहुत घर फैल गया था। तो Neha ने बोला था समेट के तू भी वहीं पर आ जाइयो, आज का खाना जो है सब साथ में मिल के खाएंगे। और आज कुछ है भी, कुछ स्पेशल है जो कि आपको कल के वीडियो में देखने को मिलेगा, बहुत स्पेशल दिन है।
तो यहाँ पर मैंने बेड वगैरह जो है अच्छे से सही कर दिया है, सोफे के कवर भी थोड़ा बहुत ठीक कर दूँगी। ज़्यादा कुछ फैला नहीं है, क्योंकि आके तो बैठे ही थे, बाकी जो थोड़ा बहुत इधर उधर पड़ा हुआ था सामान वो भी मैंने समेट दिया, बच्चों ने फैलाया था। अंदर वाले रूम में जो अंदर वाला रूम है ना, ये दिया वाला, इसमें इन्होंने कुछ सामान इधर को उधर किया है जो मुझे ठीक करना है वो मैं कर दूँगी। तो यहाँ पर जो ग्लासेस वगैरह झूठे हुए थे, कांच के, स्टील के, वो सब मैं धो के रख दूँगी। बहुत कम ग्लासेस जो है वो यूज़ होते हैं मेरे ये वाले कांच के, तो इसको धो के जब ये सूख जाएँगे तो वापस शोकेस में रख दूँगी। पानी भी जो है आ चुका है, तो बॉटल वगैरह सब भर के तब मैं जाऊँगी अपने घर पे। तो बर्तन तो बहुत थोड़े से हैं, ज़्यादा थे ही नहीं, मेरे को पता था Neha आने वाली है, मुझे तो पता था, तो मैंने जो है सब कुछ साफ़ कर रखा था, आराम से रिलैक्स होके बैठी हुई थी मैं, सब कुछ क्लीन वगैरह करके ना। काम अगर टाइम पे हुआ रहता है ना तो आसानी रहती है, फैला एकदम से होता है घर तो संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तभी कहते हैं कि घर हमेशा थोड़ा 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 जो है समेट के रखना चाहिए, अदरवाइज़ पता चले कोई आ रहा है तो घर संभालने में ही टाइम निकल जाता है, खातिरदारी फिर क्या करो। तो यहाँ पर मेरा पानी जो भी है मैंने बॉटल में भर दिया था, फिर फ्रिज में बॉटल्स लगा दी है। कुछ बॉटल एक्स्ट्रा भी होती है जो मैं शेल्फ पे ही रख लेती हूँ एक्स्ट्रा में, अगर खाली होती रहती है तो वो फ्रिज में रखती जाती हूँ, जिससे कि पानी ठंडा मुझे टाइम टू टाइम मिल जाए। मेरा नीचे का ना जो बॉटल रखने को होता है उसका आगे का होल्डर टूट गया है, जिसकी वजह से नीचे में बॉटल नहीं रख पाती। और Neha लेकर आई थी मैंगो, तो मैंने कहा इसको भी जो है वॉश कर देती हूँ और पानी में डिप करके रख देती हूँ। इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है, तो पानी में डिप कर दो ना थोड़ी देर के लिए, कुछ दिन, कुछ देर के लिए, कुछ दिन के लिए नहीं, कुछ देर के लिए तो सही रहता है। तो पानी में मैंने इसको डिप कर दिया है और ऐसे ही छोड़ के जो है मैं घर चली जाऊँगी। और शाम का टाइम हो रहा है तो लाइटें जलानी भी बहुत ज़रूरी होती है, चाहे वो बाहर की हो चाहे अंदर की हो। तो लाइट मैंने जला दी है और सबसे पहले मैं क्या करूँगी, स्कूटी बाहर निकालूँगी। स्कूटी की चाबी मैं ढूंढ रही थी, मुझे मिल नहीं रही थी। जहाँ मैं टांगती हूँ वहाँ पे मुझे नहीं मिल रही थी, क्योंकि मैंने इसको इधर उधर किया था, इसमें से पैसे निकाले थे, सब सब्जी वाले भैया आए थे, कोल्ड ड्रिंक मंगवाई थी, तो बस चाबी फिर मैंने बाई मिस्टेक इधर उधर रख दी, जो कि मुझे मिल गई थी, ऐसी कहीं डीप जगह पे नहीं रखी थी। तो स्कूटी बाहर निकाल दी है और देखिए।
हेलो। हाँ भैया पीछे आ जाओ हाँ हाँ। मैंने भेज दिया था वो ना आंटी जा रही थी बाजार। जी जी जी।
तो केक भी आ चुका है और मैं थोड़ा सा रेडी हो जाती हूँ। कपड़े तो नहीं चेंज कर रही हूँ, बस बाल थोड़ा सा बना रही हूँ। अजीब से हो रखे थे, सुबह जब से हेयर वॉश किया है तब से बाल बना ही नहीं है। मांग भी मेरी इधर की उधर हो रखी है, बाल भी इधर से उधर उड़े पड़े हैं, मतलब इधर उधर हो रखे हैं। तो बस अच्छे से कॉम वगैरह करके पोनी बना ली है। चलते हैं मम्मी के घर पे, सब लोग वेट कर रहे होंगे, स्पेशली दिया वेट कर रही होगी मेरा।
अभी मैं जा रही हूँ घर पे, शाम के बज गए हैं सात। बहुत ज़्यादा इस टाइम पर बाहर चहल पहल हो जाती है और केक भी आ चुका है, जैसे कि आप लोगों ने देख ही लिया होगा। केक किस खुशी में आया है, किस लिए आया है, ये आपको कल के व्लॉग में देखने को मिल जाएगा। तो कल का व्लॉग जो है मिस मत कीजिएगा। बहुत बहुत छोटा सा सेलिब्रेशन हम लोग कर रहे हैं, किस चीज़ का कर रहे हैं ये कल ही पता चलेगा। तो वीडियो को यहीं पर मैं एंड करती हूँ। होप सो आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल बटन प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को टाइम पर मिल सके। तो मैं चलती हूँ, दिया भी मेरा वेट कर रही हूँ, वो चली तो जाती है लेकिन उसको मेरा इंतज़ार रहता ही रहता है। और केक, केक भी लेके जाना है, केक भी एक सरप्राइज़ है। तो चलो चलते हैं, बाय बाय।